नमस्कार स्वागत है आपका खबर गाउं शहर बुलिटिन में मैं हूँ आपके साथ अधिती चलिए खबरों पर नजर डाल लेते हैं फटा फट अंदर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी आज प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी उजना के आठवी किस्ट देंगे 9.5 करोड लाभारती किसान परिवारों के लिए 19,000 करोड रुपए के राशी करेंगे जारी प्रधान मंत्री की और से जारी एक बयान में कहा गया विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरी कारेक्रम में पी एम किसान निधी किराशी जारी की जाएगी लाभारती उसे समबाद भी करेंगे चिकेट सार स्वासमंस्टी डॉक्टर रगुशर्वा ने गुरुआर को कहा प्रधेश में वैक्सीन की सप्लाई नहीं होने से वैक्सिनेशन होरा प्रभावित राजस्तान में जारी रखने के लिए ततकाल 20 लाख डोस की जरूरत राजस्तान में गुरुआर को कोरोना के 15,866 नहीं मामने सामने आई जिसकी बाद प्रधेश में कुल संगर्मितों की संक्या पहुंची 8,21,525 प्रधेश में 169 मरीजों ने कोरोना की चलते थोड़ा दम बिमारी से 6,370 मरीज तोड़ चुके हैं दम प्रधेश में आक्टिव केसस की संक्या बढ़कर 2,11,889 पहुंची फिलाल 12,929 मरीजों कोरोना से हुए रिकवर मनवरताना शेतर में डैम में नहाने गई दो सगी बेहनों की डूबने से मौत शेतर में फैली संसनी दोनों सगी बेहने डैम में नहाने गई थी एक बेहन का डैम में पैर फिसला बचाने के लिए दूसरी बेहन भी कुदी दोनों की मौत भरतपुर के काम हमें विवाहित महिला के साथ गैंग रेप का मामला सामने आया विवाहित आने थाने पहुँचकर आरूप्यों के खिलाफ किया मामला दर्ज पुलिस ने मौके से विक्ति को हिरासत में लिया मामला दर्श करने के बाद कामा डियस पी प्रदीप यादव ने मामले की गहनता से जांच शुरू की मथानिया के भामशार राजेश गैलोत ने अपनी निजिस सीटी बस को सेटिलाइट अस्पताल में कोईट महामारी के दौरान मरीजों को अस्पताल लाने ले जाने के लिए सुपूर्द गी मरीजों को मिलेगी रहत पाटोदी में राजा सुमंत्री हरीश चौधरी के अनुशंसा से सामुदाइक स्वास्त केंद्र पाटोदी में 25 बैट का 5 अपसिजन सिलिंडर के साथ कोईट सेंटर शुरू पांच लाग राजा सुमंत्री हरीश चौधरी और 51,055 समिती सदस से रशीदा बानों ने दिय बाड़ मेर में कोरोना के चलते शहर के बाद अब गाउं पर हुआ प्रशासन का फोकस संक्रिमन रोकने के लिए 45 आरेस को सौपरी कमान एक आरेस अफसर रोजाना तीन तिन ग्राम पंचारतों का करेंगी निरिक्षन जिला कलेक्टर रोज शाम एक गंटे वीडियो कांफरेंसिंग कर लेंगे फीडबैक जैसरमेर की भारती जनता पार्टी जिला उपादेक्ष आईदान सिंग भार्टी पुद्रशी साख सिंग ने 20 सिलिंडर जिला प्रशासन को कराये उपलब पुरुना फीडिता को मिलेगी बड़ी राहत भवाने मंडी में इंडिया जन शक्ती पार्टी द्वारा महमारी की चलते जरुरत मंदों को बाहटा चाराह राशन सामगरी पार्टी के राश्री सिलाकर राजजिंद्रिदास गुपतान में बताया जरुरत मंद परिवार और असाय लोगों की सामने आर्थिक तंगी के हा पार्टी द्वारा संचालित भारत जनकल्यानी उजना के राश्री संचो मुकेश पार्टी दार द्वारा जरुरत मंद लोगों की साहता हितु गरीब बस्तियों में हरी सिंग के हाथों निशुल के राश्री वितरन किया गया चार हजार से ज्यादा परिवारों को वितरत क जाएगी राशन जैसल मेर मेर मेईद के मुबारक मौके पर आखातीश पर कैबिनिट मिनिस्टर की अपील मंत्री साले मौमद ने दिया मानवता का वास्ता साले मौमद ने इद की नमाज घर पर अदा करने की अपील गी साथ यह खतीश पर शादियों के सतागित या कम व्यक्तियों की संख्या में करने की की अपील बिकानेर साबने दिवस पर दो दिवस ही है इचंदा प्रदरशनी में समापन के अवसर पर चंदा पूजन के सास्थ पगडियो का किया गया प्रदरशन साफा कला संस्क्रित ते संस्था की ओर से ओनलाइं चंदा प्रदरशनी का हुआ आयोजन स्योकुरागसी के संगर गाउं के लिए बरगंच में पानी छोड़ा गया लेकिन गाउं तक नहीं पहुचा गाउं के लोगों ने गैर कानों ने रूप से बांध लगा कर पानी को रोका इचाई विबाग ने सम्मन्दित ग्रामिनों के केट की बारी काटने के बाद आवैद बंदे को हटाया पानी के आप पूर्ती चालू कराई मतानिया में नव्यूवक मंदल मतानिया के समिक तत्वा धान में स्वैच्चक रक्तदान शिविर का हुआ योजन कन्या मावी द्याले मतानिया में किया गया योजन शिविर में 131 यूनिट रक्तदान प्राफ्त हुआ जिसे उमेद अस्पताल ब्लड बैंक टीम जोथपूर मतुरादास मातुर ब्लड बैंक टीम और पारस ब्लड बैंक टीम द्वारा संग्रेद किया गया बवाने मंडी में नर्सिंग कर्मियों को अक्सिमीटर के लेवल जाशने की दी जानकारी फील्ड स्टाफ को सौसो मेडिकल किट किये वित्रित कोविट चिकित्सा की जानकारी चिकित्सा प्रपारी डॉक्टर रोईताश कुमार और डॉक्टर रोईतोनी द्वारा बैठा की गई स्टाफ सदस्यों को मेडिसिन किट, गलव, मास्ट, सेनिटाइजर देकर विस्तार से बताया गया बियलोम प्रकाश ने जानकारी देकर बताया अक्षेत रित्या पर होने वाले शादिस अमारों को लेकर कोरोना गाइडलाइन्स की पालना कर विवा संपन कराने, बाल विवा नहीं कराने के बारे में दी गई जानकारी साथी को टीम दोरा पूरे गाओं में डोर टो डोर सर्वेकर लाउट स्पीकर के जरी बैटक में लिए गए निर्न्यों की दी गई जानकारी, सर्दी जुकाम बुखार वैले व्यक्तियों की जानकारी जुटा कर इलाज के बारे में बताया जोदपुर के तिवरी में भामशा राजेश गैलोत ने नीजी सिटी बस को सेटेलाइट अस्पिताल में कोईट भामारी के दौरान मरीजों का स्पिताल लाने ले जाने के लिए प्रशासंगों की सपूर्द मरीजों को मिलेगी राहत उधर प्रदेश के कुशिनगर से सोशल मीडिया पर तेजी सवारल हो रहा है वीडियो जिसमें टी एसाई परफंद ज्यादव ने गरीब असाई व्यक्ति जो कहीं से आ रहा था रोक कर उसे खाना खिलाया फिल्हाल खबर गाउं शहर बुलिटन में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे डीपी की न्यूस के साथ नमस्कार